कभी कोई कहता है बहुत सारी vocabulary याद करो, कभी कोई कहता है tenses याद करो, जब tense कोई पढ़ाने जाता है तो present tense, past tense, future tense, फिर उसके types, फिर कभी ये tense, उसका affirmative, negative, interrogative, ये सब. सच बताना दोस्तों, क्या कभी ऐसा मन में आता है, ये सब कब तब कितना कैसे याद रखेंगे? जे हाँ, ये मैं इसलिए पूछ रही हूँ, क्योंकि जब मैं English सीख रही थी, मुझे English नहीं आती थी, तो ऐसे आप कई बार मेरे दिमाग में आता था, कि कैसे सीख पाएंगे, अगे तो सब बहुत टफ है, कैसे याद रखें? लेकिन हिम्मत हारने की जरूरत नहीं है, आपके साथ मैं लगातार बनी रहूंगी और आज देखते हैं, कि आज ऐसा क्या हम दो मिनिट में देख लेने वाले हैं, जिससे सारा कन्फूजन एक ही बार में दूर हो जाएगा? हलो फ्रेंड्स, मैं लोती का, आज आपका बहुत सारा कन्फूजन, बहुत सारा डर दूर करने के लिए एक छोटा सा वीडियो लेकर आए हूँ, जिसमें अब तक के पढ़े वे सारे टैंसेस और जो आगे हम पढ़ने वाले हैं सब टैंसेस का एक चार्ट, एक क्लासिफिक तो जादा वक्त जाया किए विना शुरू करते हैं आज का वीडियो. ये तो आपको पता ही है कि टैंसेस के में तीन ताइप्स होते हैं प्रेजेν टैंस, पास टैंस और फूजर टैंस. Present Tense फिर चार तरह का होता है Simple Present Tense, Present Continuous Tense, Present Perfect Tense and Present Perfect Continuous Tense इसी तरह Past Tense फिर चार तरह का होता है Simple Past Tense, Past Continuous Tense, Past Perfect Tense and Past Perfect Continuous Tense Future Tense के भी यही चार टाइप होते हैं Simple Future Tense, Future Continuous Tense, Future Perfect Tense and Future Perfect Continuous Tense किसी भी Tense के यह सारे सब टाइप्स बार बार याद करने की जरूरत नहीं है देखे, आपको Present, Past और Future किसी के भी साथ नए नाम केवल चार याद करने हैं सब टाइप्स याद करने के लिए एक Simple, दूसरा Continuous, तीसरा Perfect और चाथा Perfect Continuous यह चारों जब Present के साथ जोड़ेंगे तो उसके चार सब टाइप्स बन जाएंगे जब Past के साथ जोड़ेंगे तो उसके चार और Future के साथ जोड़ने पर उसके भी चार टाइप्स बन जाएंगे इस तरह से नाम नए नहीं है जो बार बार याद करने हैं वही की वही हैं We will start from the types of tenses. Tenses are of three types. Present tense, past tense and future tense. Then present tense or past tense or future tense or any of these three tense is again of four types. These four types are simple tense, continuous tense, perfect tense and perfect continuous tense. So these four names you have to match with present, past and future. ये सब इस चार्ट में आपको बहत आराम से लिखे का. So now just do not pressurize yourself by any kind of the burden and you just see the simple classification. Learn it or you can take it as a screenshot and you can keep it with you. और जब भी आपको ज़रूद पढ़े आप इस screenshot को खोल कर या इसा note करके अपने दिमाग में सबसे पहरे tenses के types बढ़ाईए. तो दोस्तों आज आपको सारे tenses के types अपने दिमाग में रखने हैं और एक चार्ट बना के अपने table पर पढ़ाई करते वक्स सामने रखें या एक दिवार पर paste कर दें या इसका screenshot लेकर उसका print out निकलवा सकते हैं. आज के इस वीडियो में सारे tenses के types याद करने के बाद अगले वीडियो में हम मिलने वाले हैं present perfect continuous tense के साथ लेकिन अब तक के tenses अगर आपको एक बार revise करने हैं तो आप मेरी website की link पर जाएं और सारे videos line से हैं सारे tenses एक बार revise कर लें या फिर आप YouTube पे भी सारे videos देख सकते ह हैं directly आपको मेरी website के link description box में मिलेगी so keep yourself motivated and keep on learning English take care have a nice time